हर बार ज़रूरी नहीं है कि जब दो गाड़ियाँ एक साथ नज़र आए और उसके बीच में एक खड़ा हो प्रस्तोता मेरे जैसा, तो उन दोनों गाड़ियों का कंपैरिजन टेस्ट लेकर आ रहा है। बात कुछ और भी हो सकती है, इसलिए पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखते रहिए, क्योंकि आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि अगर आपकी कंफ्यूजन बढ़ रही है कि आप Magnite खरीदें या फिर हॉट हैचबैक में i20 खरीद लें, यानी कि subcompact suv में जाएं या फिर हॉट हैचबैक में चले जाएं, तो ये कंफ्यूजन आपका कैसे क्लियर होगा यही जानेंगे इस वीडियो में। और मेरे साथ ये दोनों गाड़ियां हैं जो कि Magnite हो गई और ये हो गई आपकी i20। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और आपको बताते हैं कि भैया आपका असमंजस हम कैसे ख़त्म करने वाले हैं। तो पूरे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। पहली बार चैनल पर सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों से भी इस वीडियो को जरूर साझा करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को भी दबा लें, जिससे मेरी हर सुगबुगाहट आप तक पहुंचती रहे। तो सबसे पहले बात करेंगे हॉट हैचबैक की, क्योंकि अस्तित्व में पहले ये आया था, इसके बाद में कॉम्पैक्ट एसयूवी और subcompact suv का दौर शुरू हुआ। तो जब आप हॉट हैचबैक की तरफ बढ़ेंगे तो वहाँ पर क्या-क्या चीज़ें अच्छी लगने वाली हैं और क्यों आपको चूज़ करनी चाहिए ये हॉट हैचबैक यानी कि i20 या फिर ऐसी ही कोई और गाड़ी। तो उसमें पहले आपको बता देता हूँ क्या-क्या चीज़ें हैं। तो ग्राउंड क्लियरेंस देखिए, मतलब आपको पता ही नहीं चलेगा कहाँ से शुरू हो रही है कहाँ खत्म हो रही है। तो क्या होता है, इसका फ़ायदा बताता हूँ। आपने अगर स्पोर्ट कारें देखी होगी या रेसिंग देखा होगा तो वहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस ना के बराबर होता है। जितना कम ग्राउंड क्लियरेंस होगा उतनी अच्छी ग्रेविटी मिलती है। तो क्या होता है, जब गाड़ी चल रही होती है तो बहुत अच्छा परफॉर्म करती है और ये कंफर्ट को इन्हेंस कर जाती है। तो दो चीज़ें आप ध्यान रखिएगा, जब ग्राउंड क्लियरेंस कम होगा तो आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलने वाला है और इस सेगमेंट में आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी। तो किसे खरीदना चाहिए इसे? अगर आपके शहर में जहां आप रहते हैं आसपास अच्छी सड़कें हैं और आपका जो कम्यूटिंग है विद इन सिटी है और वहाँ पर अच्छे अच्छे रास्ते हैं, तो आपको ये वाली गाड़ी लेनी चाहिए। क्या क्या इसमें मिल जाता है वो बता देते हैं। मेंटेनेंस कब आता है, क्योंकि ऐसी गाड़ी में हमेशा से शुरू से ही ये इसलिए पॉपुलर रही है क्योंकि इसमें खर्चे बहुत कम रहे हैं। और इसके अलावा माइलेज की जब बात करें, मतलब माइलेज का भी जिक्र करना ज़रूरी हो जाता है, तो माइलेज भी अच्छा मिलता है। वजह क्यों है बताता हूँ माइलेज का भी। तो यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस कम मिला, परफॉर्मेंस इन्हेंस हो गया और इसकी जो आप देख लेंगे एरोडायनेमिक जिस तरीके से बनाया गया है तो हवा जब प्रवाह आता है सामने तो कट जाता है। तो ये बहुत अच्छे से जितना इसमें फ्यूल होता है उसका जो कंजम्पशन होता है वो अच्छा हो जाता है और बहुत अच्छे से गाड़ी परफॉर्म करके दे जाती है। तो माइलेज सबको मैटर करता है, क्योंकि अगर आप इंडिया में किसी से भी पूछ लें वो यही जानना चाहते हैं कितना देती है। कोई भी रिव्यू कर डालो, आप लोग पूछते रहते हैं मुझसे कि कितना देती है, तो वहाँ पर भी आपको डिसअपॉइंट नहीं होने वाला है। इससे मेंटेनेंस कम आता है, शुरू से ही रहा है, क्योंकि ऐसी गाड़ियों में बहुत कम मेंटेनेंस रहता है और ये चलती ज़्यादा है, खर्चा कम कराती हैं। और अगर सिर्फ i20 की अगर चर्चा करेंगे तो i20 मतलब Hyundai का जो नेटवर्क है वो अलग लेवल का है और वहाँ पर आपके जेब से बहुत कम पैसा निकलता है इसे इसके रख रखाव में। तो ये चीज़ आपको जमने वाली है इस गाड़ी के साथ या फिर इस पूरे सेगमेंट के साथ में। तो अगर आप चूज करना शुरू करेंगे और कंपेयर करेंगे subcompactSUV से, सब कॉम्पैक्ट लें या हॉट हैचबैक लें, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपको ये हॉट हैचबैक क्यों लेना चाहिए, क्योंकि कई बार कई बार कंपैरिजन सेगमेंट का ज़रूरी हो जाता है, गाड़ियों से ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि आपका जो कंफ्यूजन शुरू होने वाला है अब यही शुरू होने वाला है, क्योंकि हॉट हैचबैक सिमट रहा है और जो सब कॉम्पैक्ट सेगमेंट है एसयूवीज़ का वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। अब लगभग एक दर्जन के आसपास विकल्प मिलते हैं भारतीय बाजार में आपको subcompactSUV में, जिसमें आपको मिलती है Magnite. तो अब बढ़ते हैं Magnite की तरफ और आपको बताते हैं कि Magnite या फिर ऐसी और कोई गाड़ी आपको क्यों खरीदनी चाहिए। इस सेगमेंट से अब बढ़ लेते हैं subcompactSUV की तरफ और हर कंपनी अपनी पेशकश दे रही है इस सेगमेंट में। तो अब आपको बताने वाला हूं कि subcompactSUV में आपको क्यों जाना चाहिए। मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि आपको सिर्फ Magnite खरीदना चाहिए, काइगर खरीदना चाहिए या फिर कोई और गाड़ी X U V three double O, Nexon, कुछ भी। मैं किसी भी गाड़ी का जिक्र इसमें नहीं करने जा रहा हूँ। मैं सिर्फ ये बताने जा रहा हूँ कि अगर आप subcompactSUV खरीदना चाहते हैं तो क्यों खरीदना चाहिए। तो भैया सिंपल सा फंडा है कि इस सेगमेंट में वो लोग आ रहे हैं जो बड़ी एसयूवीज़ अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, यानी कि जिनको 25 लाख 30 लाख रुपए खर्च नहीं करना है, 40 लाख रुपए खर्च नहीं करना है, एंडेवर फॉर्चूनर नहीं खरीद पा रहे हैं, उनके लिए साढ़े पाँच लाख छः लाख रुपए में शुरुआत हो जाती है subcompactSUV में। क्या-क्या मिलता है? एक तो यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस, मतलब अगर आप इस गाड़ी का जिक्र कर लें तो 205 मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। तो इसके आसपास ही जितनी भी आपको subcompactSUVs मिलती हैं आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलने वाला है। तो क्या होगा इसका फ़ायदा कि आप ऊपर रहते हैं, मतलब जिस स्टेटस के लिए आप परेशान थे वो स्टेटस इसमें मिल जाता है। प्रेजेंस आपका अगर आगे से देखोगे इन गाड़ियों का तो ये एसयूवी नुमा दिखती हैं, तो आक्रामकता अच्छी लगती है। जब आप चलते हैं तो रोड पर जो प्रेजेंस होता है वो बहुत अलग दिखता है। अभी तो अलग दिख रहा है क्योंकि अभी शुरुआत हुई है और बहुत तेज़ी के साथ ये सेगमेंट पॉपुलर हो रहा है, लेकिन एक दिन ऐसा लगता है आ जाएगा जब सिर्फ आपको नज़र आएंगी ढेर सारी subcompactSUVs, तो वहाँ पर फिर कुछ और तलाशना पड़ेगा और हो सकता है कि लोग कुछ और देखना शुरू करें। तो जैसे इसका थोड़ा सा अस्तित्व फीका हुआ है, उसी तरीके से subcompactSUVs का भी अस्तित्व फीका हो, लेकिन ये सब समय की बात है, समय के साथ सब चलता जाता है। इसमें आपको माइलेज उतना नहीं मिलता है जितना माइलेज आपको इस सेगमेंट में मिलता है। इसका जिक्र पहले ही किया था, लेकिन इसमें आपको जो चीज़ें मिलती हैं सस्ते में एक बड़ी गाड़ी मिल जाती है जो आपके स्टेटस को ऊंचा उठा देती है। और साथ ही तो जहां पर आपको चिंता सताती है माइलेज की, तो आपको बताऊं जो बड़ी साइज एसयूवीज होती हैं उनसे बढ़िया माइलेज देती है, लेकिन जो लुक है उसका उसके आसपास आ जाता है, तो आप समझौता कर लेते हैं अपनी ज़िंदगी से। भैया आपके पास ऐसी गाड़ी है जहां पर आप एकदम रोड के ऊपर बैठे हुए हैं, मतलब काफ़ी हाइट में बैठे हुए हैं, वहाँ पर आपको इसकी चिंता नहीं रह जाती भैया मेरा स्टेटस ना डाउन हो जाए। और यही वजह है कि ये गाड़ियाँ सबके दिलों में बस रही हैं और लोग इन्हें पसंद कर रहे हैं। जब आप अंदर बैठोगे तो वहाँ पर भी पता चल जाता है कि आप एक एसयूवी में बैठे हो, और छोटे-छोटे फीलिंग के जरिए इस सेगमेंट ने एक बड़ा धमाका किया है। सिर्फ इसका जिक्र ना करो, जिन, जिन भी गाड़ियों को उठाकर देख लो तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये सेगमेंट इतना पॉपुलर क्यों हो रहा है। तो जब कोई चीज़ पॉपुलर हो जाती है तो उसके बहुत सारे प्रयोग देखने को मिलते हैं और अब आपको सब कॉम्पैक्ट यानी कि माइक्रो एसयूवीज भी देखने को मिलेगी। और एक बहुत बड़ा सरप्राइज टाटा की तरफ से आने वाला है। वो एसयूवी कौन सी है आप बताइएगा, माइक्रो एसयूवी कमेंट बॉक्स में लिख के जाइए। मैं जानना चाहता हूँ कि मेरी जनता जो कितनी होशियार है, क्योंकि बहुत सारा ज्ञान मैं देता रहता हूँ, मैं अपने ज्ञानी जनों का भी पूरा ध्यान रखता हूँ। तो इंतज़ार करूँ आप सबके कॉमेंट का, लिख के जरूर जाइएगा। तो दोस्तों ये थोड़ी सी ऑब्जर्वेशन थी और मैंने सोचा कि आपके, अ, उन चीज़ों को क्लियर कर दूँ, उन डाउट्स को क्लियर कर दूँ जो आप जानना चाह रहे थे। तो अब आप समझ गए होंगे कि आपको इसे क्यों ख़रीदना है या फिर आपको हॉट हैचबैक क्यों ख़रीदना है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिर भी मुझसे कुछ रह गया है क्योंकि हमेशा कुछ ना कुछ चीज़ें छूट जाती हैं, तो उसका एक सही सा सॉल्यूशन है। आप मेरे इंस्टाग्राम पर चले आइएगा, मेरा इंस्टा हैंडल है अमित डॉट द्विवेदी। सवाल करिए, सारे जवाब ले जाइए।